दोस्तों नमस्कार कई भाईयों के लगातार कमेंट आ रहे थे कि कौन सा विटामिन एच बेंस के लिए बहुत ही शानदार है और अक्सर हमारा भी प्रस्ण रहता है जितने भी बेंस पालक है जो डीरी फार्मिंग कर रहे है उनका ये प्रस्ण रहता है कि हम अडर गादी या थन बढ़ाने के लिए जो विटामिन एच मार्केट से लाते है कौन सा बेस्ट है प्लीज आप बताईए और ऐसे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे तो मैंने सुचा कि सभी कमेंट्स को लेकर के एक साथ वीडियो बना दिया जाए और वही मेरा उद्देश्य है इसमें मैं किसी कमपनी का परचार नहीं कर रहा हूँ क्योंकि एक्चुली क्या है जो हमारे यहां राजस्तान में चलते है वही मैं आपको बताने जा रहा हूँ और जो डेरी फारमर्स जिनको दिलवाया जाता है वो संतुष्ट होते हैं और अच्छा रिजल्ट लेते हैं आप भी जब भी किसी प्रॉटक्ट का इस्तिमाल करते हैं पहले उसे चेक कीजिए यानि कहते हैं ठोक बजा के इस्तिमाल करना तो पहले चेक कीजिए उसके बाद इस्तिमाल कीजिए यह मैं जानकारी के लिए बता रहा हूँ कि सबसे बैस्ट जो है वो विर्बे कंपनी का आता है अडरे स्ट्रोंग एच अडरे स्ट्रोंग एच जो आप फोटो में देख पा रहे हैं अच्छा रिजल्ट है दस से पंद्राइमल के बीच हमारी गाय को भेंस को दिया जा सकता है भेंस के लिए बहुत ही शांदार है तो यह गाय के लिए भी अच्छा है तो दोनों में भी इसा इस्तिमाल किया जा सकता है और बच्चा देने से पहले दो मेने पहले आप इस्तिमाल करें तो भी अच्छा है और बच्चा देने के बाद अगर आप इस्तिमाल करते हैं तो भी शांदार है इसके बाद जो अगला है वो है अडर H यह भी कापी सालों से बहुत ही शांदार चल रहा है और result wise भी अच्छा है dose wise उतना ही है यह जितने भी vitamin H की syrup आती है dose wise 10 से 20 ml के 20 हम देते हैं और अच्छा result मिलता है कैसे भी खिला सकते हैं अगर हम अलग माल लिजे manual mixer दे रहे हैं उसके साथ भी दे सकते हैं दाना मिसरन के साथ दे सकते हैं कैसे भी इने खिलाया जा सकता है थार्ड नमबर पे वो है Vitamix Gold यह Zydus कंपनी का है बहुत ही अच्छा है result wise यह भी टकर देता है इसके बाद आप यूज कर सकते है Vitamage जो की Tinnata कंपनी का है यह भी अच्छा है बहुत ही शांदार चारों product है और हम आराम से इस्तिमाल कर सकते है जहां पर जो भी मिलता है इसके अलावा आज कल क्या हो गया कि कई कंपनीया जब vitamin H का हुआ vitamin H अडर बढ़ाएगा तो इस अडर बढ़ाने की दोड में कई कंपनीया जो है वो अपने vitamin H उतारती है लेकिन जब भी हम किसी का भी इस्तेमाल करते हैं उससे पहले जरूरी है कि हम जाज कर लें पहले रिजल्ट ले लें जिसका रिजल्ट हमें मिलेगा उसी को हमें आगे रखना है चाहिए मैंने ये चारों बताएं हैं वो आपकी जानकारी के लिए है आप बेटर रिजल्ट ले और उसके बाद इस्तेमाल कर झाल झाल झाल